हिंदी व्याक्रम में हम संग्या एमां उसके ब्येद करेंगे जान पहचान भाव भूमिका हम हमेशा ही बहुत सारे लोगों अत्वा वस्तुओं से घीरे रहते हैं और हम लोगों को उनके नाम से बुलाते हैं और वस्तुओं को उनके नाम से जानते हैं हम ऐसी किसी वस्तु या व्यक्ति की कल्पना भी नहीं कर सकते जिसका कोई नाम नहीं हो, जिससे हमें यह ज्यात होता है कि नाम की किसी वस्तु या व्यक्ति के लिए कितना जरूरी होता है, यहां हम जानते हैं कि हर एक वस्तु कोई भी जीव जनतु है जा वस्तु है उसका को बिना नाम की कोई वस्तु जा जीव जन्तु नहीं होते तो किसी व्यक्ति जा वस्तु के नाम को ही संग्या कहा जाता है संग्या की परिभाशा संग्या की परिभाशा जानने से पहले इन वाक्यों को ध्यान से पढ़ो सबसे पहले है मैं भारत का वासी हूं दूसरा है यह उस्तक संतोश की है। इन वाक्यों में भारत, गुलाब, फूल और संतोश, स्थान, वस्तू, एवं व्यक्ति के नाम है। इसलिए इस उधारन के अमसार किसी व्यक्ति, वस्तू, स्थान, अत्वा, भाव, आदी के नाम को संग्या कहा जाता है। संग्या के भेद, संग्या के तीन भेद होते हैं। सबसे पहले हैं व्यक्ति वाचक संग्या, दूसरा है जाति वाचक संग्या, तीसरा है भावाचक संग्या। सबसे पहले हम पढ़ेंगे व्यक्ति वाचक संग्या जो शब्द किसी विशेश व्यक्ति वस्तु अथ्वास्थान का बोध कराते हैं उनको व्यक्ति वाचक संग्या कहा जाता है जैसे इस वाक्यों में दिया हुआ है सबसे पहले हैं मोहित मैदान में खेल रहा है दूसरा वाक्या है लड़की अराधना पुस्तक पड़ रही है और तीसरा वाक्या है जलंदर बहुत बड़ा शहर है इन वाक्यों में मोहित अराधना एवं जलंदर मोहित विक्ति का नाम हो गया अराधना वस्तु का नाम है और जलंदर स्थान का नाम है इसलिए यह है विफ्ति वाचक संग्या के उधारन है दूसरा भेद है जाति वाचक संग्या जाति वाचक संग्या की परिभाशा है जिन शब्दों से किसी एक जाति हैवं वरग का बोध होता है उन्हें जाति वाचक संग्या कहते है इन वाक्यों से पढ़ते हैं पहला वाक्या है आदमी काम कर रहे हैं दूसरा वाक्या है बच्चे स्कूल में पढ़ते हैं और तीसरा है इस जंगल में बहुत जानवर है तो इन वाक्यों में आदमी स्कूल है वं जानवर आदमी समूख को दर्शारा है स्कूल, किसी वर्ग, स्कूल कई तरह के होते हैं, स्कूल का कोई एक नाम नहीं है, तो स्कूल लिख दिया तो जाती वाचक संगया होगी, अगर नाम ना दिया हो तो जानवर, जंगल में कई तरह के जानवर रहते हैं, तो सभी को हम जानवर ही कहेंगे, वो समू में आ जाते ह तो ये ब़रख को दर्शा आते हैं, इसी लिए ये चात्ती वाचक संग्या के उदारन है तीसरा भेध है भाव अचक संग्या भाव अचक संग्या की परिभाशा है, जो शव्द किसी व्यक्ति, वस्तूं की गुन दोश, भाव या दशा का बोध करवाते हैं उसको भाव अचक संग्या कहा जाता है इसमें भाव का अर्थ है जिन चीज़ों को हम महसूस कर सकते हैं देख नहीं सकते वो भाव अचक संग्या होती है जैसे पहला वाक्या है कृशन और सुदामा की मित्तरता अटूट थी दूसरा वाक्या है आज बहुत गर्मी है इन वाक्यों में मित्रता मित्रता को हम महसूस कर सकते हैं गर्मी गर्मी भी हम महसूस करते हैं सर्दी गर्मी मित्रता सच्चाई ये सभी महसूस कर सकते हैं तो ये भावाचक संग्या होते हैं इसलिए ये भावाचक संग्या के उधा और नहें